दुनिया भर में सरकारें Omicron Variant से होने वाले संक्रमण के मामलों पर पैनी नज़र रख रही है, उससे निपटने के उपायों पर चर्चा कर रही है। जिन लोगों ने वैक्सीन अभी तक नहीं लगवाई है, सरकारें उन्हें वैक्सीन लगवाने के लिए तरह-तरह से प्रोत्साहित कर रही है। इसी तरह अमेरिका में राष्ट्रपति जो बाइडेन और उनका प्रशासन यात्राओं को ध्यान में रखते हुए नई गाइडलाइंस बना रहा है। वहीं यूरोप में अभी भी कोरोना के डेल्टा वेरिएंट का काफ़ी प्रभाव है, इसलिए वे कड़े कदम उठाने के बारे में विचार कर रहे हैं। साथ ही चिंताएं इस बात की है कि नए वेरिएंट पर मौजूदा वैक्सीन प्रभावी होगी या नहीं। कोरोना वायरस के Omicron Variant से मची दहशत पर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा कि ओमिक्रॉन के ज़्यादातर मामले हल्के हैं और वर्तमान कोरोना वैक्सीन को अस्पताल में भर्ती कराए जाने और मौतों पर उच्च स्तर की सुरक्षा देनी चाहिए। हालांकि WHO के प्रवक्ता ने यह भी कहा कि आंकड़े बता रहे हैं कि Omicron mutant strain delta variant की तुलना में ज़्यादा लोगों को संक्रमित कर रहा है। यहां तक कि वैक्सीन की सारी डोज लेने वाले भी इससे बच नहीं पा रहे हैं। WHO के अधिकारी ने कहा कि इस बात का कोई संकेत नहीं है कि वर्तमान वैक्सीन अस्पताल में भर्ती कराए जाने और मौतों की संख्या को कम रखने में प्रभावी होंगी। यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि WHO किस साक्ष्य की ओर इशारा कर रहा है। इसके बावजूद अब WHO ने पहली बार आधिकारिक तौर पर स्वीकार किया है कि डेल्टा वेरिएंट की तरह से Omicron Variant दुनिया भर में तबाही नहीं मचाएगा, जबकि शुरू में ऐसी आशंका जताई गई थी। ओमिक्रॉन के खतरे के बाद भी दक्षिण अफ्रीका में अभी भी आबादी के लिहाज से ब्रिटेन और अमेरिका की तुलना में कम कोरोना मामले सामने आ रहे हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के शोध के मुताबिक दक्षिण अफ्रीका में 10 लाख की आबादी पर 46 मामले सामने आए हैं। वहीं ब्रिटेन में 10 लाख की आबादी पर 628 और अमेरिका में 246 मामले सामने आए हैं। दक्षिण अफ्रीका में कोरोना केस बढ़े हैं, लेकिन अभी भी बाकी देशों की तुलना में कम है। दक्षिण अफ्रीका में ओमिक्रॉन के एक सौ बहत्तर मामले सामने आए हैं और नए वेरिएंट से पीड़ित मरीजों में बहुत हल्के लक्षण देखे गए हैं। इस बीच कोविड नाइन्टीन के Omicron Variant ने बुधवार को दुनिया की परेशानी और बढ़ा दी है, क्योंकि जापान ने यात्रा प्रतिबंधों को कड़ा कर दिया है। वहीं वायरस के नए स्वरूपों से संक्रमण के मामले कुछ और स्थानों पर सामने आए हैं और नए साक्ष्य से यह स्पष्ट हो गया है कि यह स्वरूप सोचे गए समय से हफ्तों पहले से व्याप्त था। ओमिक्रॉन के बारे में ज़्यादा जानकारी अभी नहीं है, जैसा कि यह कितना संक्रामक होगा, क्या यह टीकों को चकमा दे सकता है, इन सब बातों पर फिलहाल ज़्यादा जानकारी नहीं है। यूरोपीय आयोग प्रमुख ने स्वीकार किया है कि विश्व को इस बारे में जवाब देना लंबा खिंच सकता है। इस बीच यूरोप के कई देश अब भी कोविड के पुराने स्वरूप डेल्टा से जूझ रहे हैं। वहां संक्रमण के मामले तीव्र गति से बढ़ रहे हैं। अस्पतालों में मरीजों के भर्ती होने की दर भी बढ़ी है। वहीं जापान ने अपना आक्रामक रूप बरकरार रखा है।
उसने सभी अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइन को देश में आने वाले उड़ानों के लिए टिकटों की बुकिंग दिसंबर अंत तक के लिए बंद कर दिया है। जापान ने पेरू से कतर होते हुए आए एक व्यक्ति में इस स्वरूप की पुष्टि की है, जो देश में ओमिक्रॉन का दूसरा मामला है। हालांकि विश्व के कई देशों ने दक्षिण अफ्रीका से यात्रियों के आगमन को प्रतिबंध कर दिया है। अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए जांच की जरूरतों को कठोर करने का कदम उठा रहा है। दक्षिण अफ्रीकी अनुसंधान ने विश्व स्वास्थ्य संगठन को पिछले हफ्ते ओमिक्रॉन के बारे में सतर्क किया था, लेकिन यह ज्ञात नहीं है कि कहां या कब यह नया स्वरूप पहली बार प्रकट हुआ। हालांकि यह स्पष्ट है कि यह दक्षिण अफ्रीका से पहले यूरोप में मौजूद था, लेकिन नाइजीरिया ने बुधवार को बताया कि उसके जन स्वास्थ्य संस्थान ने कहा कि उसने अक्टूबर में एकत्र किए गए एक नमूने में यह स्वरूप पाया था। साथ ही यह इस म्यूटेशन का पहला ज्ञात मामला है। इस बीच सऊदी अरब ने बुधवार को कहा कि उसने ओमिक्रॉन के प्रथम मामले की पुष्टि की है। यूरोपीय आयोग अध्यक्ष उर्सुला वोन डेर लेयन ने कहा कि मैंने अपने वैज्ञानिकों की सुनी, वे सब कह रहे हैं कि इस नए वेरिएंट को हम अभी पर्याप्त रूप से नहीं जानते हैं, इसलिए वे दो तीन हफ्तों का वक्त लेंगे। सामान्य समय में यह संक्षिप्त अवधि होती है, लेकिन महामारी के समय में यह एक लंबा समय होता है। इस बीच जर्मनी के गहन चिकित्सा संघ ने बुधवार को चेतावनी दी है, क्रिसमस से पहले गंभीर चिकित्सा की जरूरत वाले कोविड मरीजों की संख्या एक नई ऊंचाई को छू सकती है और इसके पिछले साल से भी सर्वकालिक ऊंचाई पर जाने की उम्मीद है। उधर ऑस्ट्रिया ने लॉकडाउन 11 दिसंबर तक बढ़ा दिया है। पुर्तगाल ने बुधवार को घरों के अंदर भी मास्क पहनने का प्रावधान किया है। अमेरिका में कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के पहले मामले की पुष्टि हुई है। कैलिफोर्निया का एक शख्स वायरस के इस नए स्वरूप से संक्रमित पाया गया है। व्हाइट हाउस ने बुधवार को यह जानकारी दी। वहीं वैज्ञानिक नए स्वरूप से पैदा हुए खतरों के बारे में लगातार अध्ययन कर रहे हैं। राष्ट्रपति जो बाइडेन के प्रशासन ने पिछले महीने के अंत में दक्षिण अफ्रीकी देशों से यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया था। यहीं पर कोविड के नए स्वरूप का पता चला था। यह 24 से ज़्यादा देशों में फैल चुका है। अमेरिका के शीर्ष संक्रमण रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एंथनी फाउची ने व्हाइट हाउस में कहा कि यह अमेरिका में कोविड 19 के ओमिक्रॉन स्वरूप से संक्रमित होने का पहला मामला है।